दोस्तों, बात होगी आज की वीडियो में zakir hussain के बारे में, जो एक तबला वादक है। zakir hussain tabla वादक और संगीत दोनों ही क्षेत्रों के महारथी है। उन्हें संगीत की दुनिया का लिविंग लेजेंड कहा जाता है। तबले पर अपनी उंगलियों और हाथ की थाप से जादू पैदा करने वाले zakir hussain का जन्म 9 मार्च 1951 में हुआ था। ये ऐसी शख्सियत है जिनका परिचय देना मतलब सूर्य के आगे दीपक दिखाने जैसा होता है। zakir hussain tabla वादक Ustad Allah Rakha के बेटे हैं। zakir hussain के पिता महाराष्ट्र से हैं, पर उनका बचपन मुंबई में बीता। जाकिर का पूरा नाम zakir hussain कुरैशी है। मुंबई में पैदा हुए zakir hussain ने सेंट जेवियर कॉलेज से अपनी पढ़ाई की थी। मात्र 11 साल की उम्र में अमेरिका में उन्होंने अपना पहला कंसर्ट किया। साल 1990 में ताजमहल चाय का वह विज्ञापन तो आपको याद ही होगा जिसमें जाकिर साहब ने ज़बरदस्त तबला बजाया था। वर्ष 1974 में ustad zakir hussain ने जैज गिटार वादक जॉन मैकलाफिन, वायलिनिस्ट वायलिन वादक एल शंकर, मृदंग वादक रामानंद राघवन और घटम बजाने वाले उस्ताद विक्कू विनायक राम के साथ शक्ति के माध्यम से संगीत की एक अलग दुनिया बनाई थी। शक्ति में दक्षिणी भारतीय संगीत, हिंदुस्तानी और पश्चिमी संगीत का मिला जुला रूप था। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि ustad zakir hussain हर साल 200 से ज़्यादा शो करते हैं। दुनिया का शायद ही ऐसा कोई देश बचा हो जहां zakir hussain ने अपनी परफॉर्मेंस न दी हो। वे जहां भी गए लोगों ने अपने अनोखे तबला वादन से लोगों को वो अपना दीवाना बनाते चले गए। 1973 में उनका पहला album living in the material world आया था। जाकिर बिल लाउवेल के global museum super group tabla beat science के संस्थापक सदस्य हैं। हिट एंड डस्ट और साज जैसी फिल्मों के अलावा उन्होंने कई फिल्मों में संगीत दिया है। उन्नीस सौ बानवे में द प्लेटम प्ले, प्लेनेट ड्रम और 2009 में ग्लोबल ड्रम प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने 2 ग्रैमी अवार्ड उन्हें मिले थे। Padma Shri, Padma Bhushan और संगीत नाटक अकादमी जैसे सम्मान से भी उन्हें नवाजा गया है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।